आज की क्लास में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो osi model. OSI model क्या था, इसको नाइनटीन एटी थ्री में प्रपोज किया गया था, पर ये फाइनली जो लीगलाइज हुआ था, जिसने आईएसओ ने इसको अप्रूवल दे दिया था, वो दिया गया था नाइनटीन एटी फोर में। सबसे पहले जब इंटरनेट network की डिस्कवरी हुई थी, तो जब हमने डेटा ट्रांसफर किया था तो उसके अंदर हमने आरपानेट ने जब कोई भी कम्युनिकेशन किया था तो उन्होंने जो मॉडल यूज किया था वो था T C P I P. T C P I P क्या था, फोर लेयर मॉडल था। पर फोर लेयर मॉडल होने के हिसाब से इसकी कॉम्प्लेक्सिटी जो थी वो थोड़ी सी ज्यादा हाई हो गई थी, और किसी भी अगर कोई भी चीज कॉम्प्लेक्स हो जाती है तो उसको समझाने के लिए एक सिंपल मॉडल बनाया जाता है, और जिसको हम जिसकी वजह से किसी को कुछ समझा सके तो उसको कंसेप्चुअल मॉडल बोलते हैं। इसी के बेसिस पे जो OSI model बनाया गया, और ये जो था ये सेवन लेयर मॉडल था, सेवन लेयर मॉडल था। तो अब इन्होंने क्या किया था, जो इसकी जो लेयर जो कंबाइंड थी उसको सेपरेट कर दिया। तो osi की अगर हम बात करें, osi से हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले आती है हमारे पास application layer, फिर उसके बाद सेशन लेयर, सॉरी उसके बाद आती है प्रेजेंटेशन लेयर, फिर आती है सेशन लेयर, फिर ट्रांसपोर्ट, फिर network, then data link, और जो लास्ट में होती है वो होती है फिजिकल। तो ये जो होता है ये मेरा सेवन लेयर आर्किटेक्चर होता है। मैंने आपको बताना शुरू किया था, वो ऊपर से नीचे बताना शुरू किया था, पर एक्चुअल में अगर हम इसको स्टडी करते हैं तो लेयर हम उल्टे डायरेक्शन में स्टडी करते हैं। ये मेरी layer one two three four five six seven, तो ये सेवन लेयर मॉडल होता है, और जो अलग अलग लेयर यूज होती है वो ये यूज होती है। अब बेसिकली कहने का कंसेप्ट ये है, अगर मान लो ये मेरे पास कोई सिस्टम वन है और ये सिस्टम टू है, इनके बीच में अगर मैंने डेटा ट्रांसफर करना है, कम्युनिकेशन करना है, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी OSI model use होगा और यहाँ पे भी OSI model use होगा। अब जब मैं OSI model use कर रहा हूँ तो यहाँ से अगर सिस्टम से डेटा सेंड हो रहा होगा तो वो किस लेयर के ऊपर जाएगा, पहले सेवन सिक्स फाइव और ऐसे करके फर्स्ट लेयर पे आएगा, यानी कि फिजिकल लेयर पे आ जाएगा, और जो डेटा ट्रांसफर होगा वो एक्चुअल में फिजिकल लेयर में होगा। तो यहाँ पे अगर इसको डेटा रिसीव होगा सबसे पहले फिजिकल लेयर पे, फिर data link and then so on and so.
तो इस तरीके से कोई भी network होगा मेरा, उसमें जो है डेटा ट्रांसफर होता है। तो ये होता है बेसिकली OSI model. अब हमने जो है इसकी लेयर बना ली है, पर लेयर बना के हम एक्चुअली अचीव क्या कर सकते हैं, हमने लेयर बनाई है तो क्यों बनाई है, किस वजह से बनाई है, और यही लेयर क्यों बनाई गई है और कोई लेयर क्यों नहीं बनाई गई। तो हमारे पास इसको याद करने का एक शॉर्ट तरीका होता है P D N T S P A, यानी कि please do not touch spark.